हेलो स्टुडेंट्स वेलकम अगें टू लेंगरे दिमन तो देखिए हमारा यूनिट वन चल रहा था जिसमें हम लोग जो टॉपिक कर रहे थे सिक्षण टीचिंग तो जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं सिक्षण सूत्र कि ऐसे कौन-कौन से सूत्र हैं जो की सिक्षण के दोरान एक सिक्षण को अपनाने चाहिए इनका ग्यान जो है वह है एक सिक्षण को होना चाहिए तो सिक्षण मनोविग्यान के अंतर का सिक्षण को सिक्षण सूत्र का ग्यान होना अतियावश्यक है और दिखिए इनमें से जो कुशन आता है वो इसी तरीके का आता है जैस में से कौन सा जो है मनोविज्ञानिक सिक्षन सूत्र नहीं है तो आपको जो है तब तिक करना होगा फौर्थ क्योंकि अंस से पूर्ण नहीं बलकि पूर्ण से अंस की और ये एक सिक्षन सूत्र है ठीक है दूसरा इनका अर्थ जो है वह है पूछ सकता है तो ये आपको बिल उसको पूर्व ग्यान क्या है जो भी ग्यान है उसके अधार पर ही उसे जो ग्यान नहीं है उसकी और ले जाया जाना चाहिए उसको सबसे पहले कठिन चीज उसके सामने बिल्कुल भी प्रेजेंट नहीं करनी चाहिए यदि उसके सामने कर दी जाएगी तो वो बिल्कुल पर के साथ वो नहीं आता है तो जो भी उसे अन्वव है जो भी विसे आपको पढ़ाना है जो भी चैप्टर आपको पढ़ाना है उसके बारे में सबसे पहले जो नौलेज है वो निकलवाएं कि उनको कितना पता है उसके आधार पर ही जो चीज उन्हें नहीं पता है उसकी और ल कठिन चीज जो है वो प्रस्तुत करते ही बच्चे को कुछ नहीं समझ में आने वाला अब देखिए पहले के जो अध्यापक होते थे उनका काम होता था चैप्टर को पूरा करवाना चाहे वो कैसे भी करवाएं उनको ये नहीं जानना होता था क्या बच्चे को ये चीज समझ करोगे वही चीजें तो ऐसा नहीं करना है कि हमें जो है जो है साइंस का ही टॉपिक ले लीजिए परमानू के बारे में पढ़ाना है तो हम डारेक्ट जाएंगे और परमानू के बारे में जो है व्याख्यन कर देंगे बच्चों को नहीं समझ में आने वाला उससे पहले उ अमूर्थ से अमूर्थ की और, मूर्थ यानि की जिन वस्तों को हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, फील कर सकते हैं, और अमूर्थ यानि जिने हम देख नहीं सकते हैं, केवल कल्पना कर सकते हैं, विचार कर सकते हैं, सोच सकते हैं, अब खुद ही सोचिए कोई भी बच्चा ज यदि बात करें तो वहाँ पर यदि हम बात करें अलफा वैट सिखाने की ABCD यानि A for Apple, B for Ball सिखाने की तो सबसे पहले आप क्या करेंगे? सबसे पहले आप उनको सीधा ये नहीं सिखा देंगे कि चलो बच्चो A से Apple, B से Ball और C से Cat हाला कि बच्चे जो होते हैं उनकी मेमोरी क्या होती है? उनकी मेमोरी ऐसी होती है कि आप जो सिखाएंगे वो जल्दी से catch कर लेते हैं जल्दी से सीख लेते हैं क्योंकि रटने की प्रवती जो है उनमें होती है जो भी छोटी classes के बच्चे होते हैं और यदि आप उनको वस्तुएं दिखा दोगे जिससे आपको पढ़ाना है वो उनको लंबे टाइम तक याद आएगी जब आगे जाके उनको वो चीज नहीं दिखाओगे आप और पूछोगे तो वो फटावट से उसको बता देंगे तो मैंने आपको एक्ग्सामपल जो है बताया कि उनको A for Apple सिखाना है तो आप उनको Apple जो है वो उनके सामने प्रेजन करोगे जिससे कि वो Apple को देखते ही और फिर आगे कभी भी आप पुछोगे Apple भी नहीं होगा फिर भी वो A for Apple ही बोलेंगे एपल का कलर भी बता देंगे किस तरीके का दिखता है ये भी बता देंगे ठीक है तो एक सिक्षक को मूर्थ से अमूर्थ की और जाना चाहिए उसके बाद जो है उसके बारे में जो है सोचना विचारना चाहिए कि जो है एपल तो हमने देखा था अब apple के क्या-क्या गुण होते हैं, red color का होता है, कौन सा vitamin होता है, ठीक है, ये चीज जो है वो बाद में सोचने वाली है, इनी चीजों को यदि आप पहले present कर दोगे, तो वो नहीं समझ पाएगा, next देखें, पूर से अंस की और, तो हमने देखा कि gestalt वादी जो है, जो gestalt वादी जो हमने संपरदाय देखा, school देखा, उसमें उन्होंने ये कहा था, कि कोई भी बच्चे को यदि कोई चीज सिखानी है, तो सबसे पहले संपूर जो है, उसके सामने present करो, बजाए छोटे-छोटे अंस के, पूर जो है, ज़्यादा important रखता है अंस की वजाए, तो संपूर ता, यानि कि syllabus का ही आप example ले लिजिए, कि आपको जो है, मनो विज्ञान की हर unit में कौन-कौन सा topic आएगा, यदि मैं आपके सामने वो रख देती पहले, तो आप जो है, सबसे पहले मैंने आपके सामने जो overview है, यानि syllabus जो है, वो मैंने आपको दिखाया, कि ये ये जो है unit है, इसके बारे में जो पढ़ना है, वो बात की बात है, तो इसी तरीके से, पूरी जो book है, दिखाने की बजाए, सबसे पहले index जो होता है, यानि जहाँ पर syllabus होता है, जह syllabus जो है, वो आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आना चाहिए, syllabus जो है, वो उसका आपको ग्यान होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए, इसके अंदर आप क्या पढ़ने वाले हो, तो पूंटा से अंस की और जाया जाना चाहिए, विसिस्ट से सामनने की और, यानि की उधारन से जो है, सामनने की और जो है, आपको ले जाना चाहिए, एक बच्चे को, मनोवे ज्यानिक से तारकी की और, कोई भी बच्चे की सोच विचार से पहले, उसकी रुची, अभी रुची, उसकी जो आविशक्ता है, जो नीड है, उस पर ध्यान देना चाहिए, उसके वह स्टार्टिंग में ही तर्क वितर्क करने लाइक होता ही नहीं है, सबसे पहले उसका इंट्रेस्ट मालूम होना चाहिए, कि उसका इंट्रेस्ट इसमें है या नहीं है, सेवन पॉइंट देखिए, विसलेशन से संसलेशन की और, विसलेशन का आर्थ क्या होता है, इसका जो है छोटे छोटे जो है भागों में देखना जब उसको छोटे छोटे भागों में देख लेते हैं समझ लेते हैं और फिर आप उसको जो है एक खटा जोड कर जो है उसके सामने प्रेजेंट कर दो तो विशलेशन से संसलेशन की ओर जो है ले जाया जाना चाहिए एक विध्यारती को आगमन से निगमन की ओर वही सरल से जटिल की ओर कोई भी चीज पहले जो है सरल होनी चाहिए उसके बाद जटिलता की ओर जाया जाना चाहिए तो देखे लगबग जो point है वो समान ही है 9 point है अनुभव से विवेक की और कोई भी बच्चा जो है जो की पहले सही कुछ न कुछ अनुभव के साथ जो है स्कूल में आया है तो उसी अनुभव को लेकर जो है विवेक की और जाया जाना चाहिए ठीक है अनुभव से ही तरक की और बढ़ना चाहिए 10th point है अनिश्चित से निश्चित की और यानि कि जो भी चीजें जो हैं बच्चे के सामने पहले निश्चित नहीं होती है क्योंकि स्टार्टिंग में बच्चे को किसी भी घटना तथ या वस्तू उसका जो है इसपस्ट या निश्चित ग्यान नहीं होता है तो इसी लिए जो ग्यान उसको नहीं है तो वहां से निश्चित जो गड़ना उसका ग्यान नहीं है वहां तक ले जाया जाना चाहिए ठीक है? क्योंकि बौद्धिक विकास का क्रम जो है कैसा होता है? अनिश्चित से निश्चित की ओर होता है तो ये जो है पॉइंट थे सिक्षन सूत्र के जो कि आपको भी जो है अपने व्यक्तित्व में ढालने हैं कि जब भी आप पढ़ाएंगे बच्चों को ग्यात से अग्यात की ओर, सरल से जटिल की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, पून से अंस की ओर, विसिस्ट से सामानने की ओर, मनो विज्यानिक से तारकिक की ओर, विसलेशन से संसलेशन की ओर, आगमन से निगमन की ओर, अनुभव है स्मृति इस्तर फिर है अवद इस्तर और फिर है चिंतन इस्तर और ये भी निम्न से उच्च की ओर है ठीक है उच्च से निम्न नहीं निम्न से उच्च की ओर तो इस्मृति इस्तर जिसको हरबर्ड ने दिया अवद इस्तर जिसे मौरिसन ने दिया और चिंतन इस्तर जिसे पूचा जाता है अवद इस्तर किस ने दिया? मौरिसन ने दिया, चिंतन इस्तर किस ने दिया, हंट ने दिया, इस्मृत्ति इस्तर किस ने दिया, हरवर्ट ने दिया, अब कोई भी टीचिंग का एक्जाम दोगे, सिक्षन से संबंदित जो भी चीज़े हैं वो आप से नहीं चाहिए तो देखिए यदि हम इस्मृति इस्तर की बात करें तो यहां हम 1 से 5 प्लास जो होती है प्रात्मिक इस्तर की तो उसको हम देख सकते हैं क्योंकि यहां पर यदि हम example प्रात्मिक इस्तर का लेते हैं तो देखिए आपको चीज़े बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी इस्मृति इस्तर यानि की मैमोरी में हर चीज जो है फटाफट से आ जाती है किसके जो छोटे बच्चे होते हैं छोटे बच्चों को हम कुछ भी सिखाते हैं तो वो उसको क्या करते हैं रट लेते हैं तो रटने की जो प्रात्मिक विध्याले में जो है इसका प्रियोग किया जाता है अब वह उस्तर यैनि की जानना किसी चीज के बारे में बहुत अच्छे से समझ जाना अब समझने की प्रवती जो की एक से पांचवी क्लास तक के बच्चे को नहीं होती है इतनी जितने की आपको 6 से 8 तक की क्लास के बच्चों में होगी कुछ भी हम उनको बताएंगे तो उस चीज़ को वो समझेंगे ठीक है लेकिन यहां पर चिंतन इस्तर जो है अववोध इस्तर यहां पर स्टार्ट हो जाता है लेकिन इतना नहीं होता है जितना की 8th class के बाद बच्चे में आ जाता है कोई भी समस्या होती है उसके सामने दे दी जाए तो वो solve कर सकता है अपने चिंतन के द्वारा अपनी सोच के द्वारा तो चिंतन इस तर जो है कब होता है आपने खुद ने देखा होगा कि 9th, 10th, 11th, 12th का बच्चा जो है जो की इसी इस्तर में आता है ठीक है तो यहाँ class wise जो है आप याद रख सकते हो 1 to 5 इसमरती इस्तर रख सकते हो 6 से 8 तक अववद इस्तर और 9 के बाद जो है चिंतन इस्तर जो है वो प्रारम हो जाता है एक जो छोटा बच्चा है वो है केवल इसमरती जो है मेमूरी में अपने बहुत सारी चीजें जो है वो याद रख सकता है अभी उसके अंदर चिंतन नहीं आता है तो सिक्षन के तीन इस्तर माने जाते हैं जिनने साधारन से जटिल की और क्रमवद किया जा सकता है इसमरती इस्तर देखिए यह सिक्षन का सबसे साधारन इस्तर होता है इसे सामानने तया विध्याले में प्रात्मे कक्षाओं पर ही प्रियोग में लिया जाता है तो प्रात्मे कक्षाओं कौन सी होती है वन तू फाइफ क्लास इसे सिक्षन में अध्यापक का उदेषय छात्रों के मस्तिक्ष में सूचनाओं का भंदारन करना होता है क्योंकि स्टोरीज करने की जो शम्तव होती है जितनी शोटे वच्चों में होती है इतना आप में भी नहीं है इनको आप कितना भी सिखा सकते हो वो सीख जाएंगे कितना भी रटा सकते हो रटाओ वो रट लेंगे क्योंकि उनका चिंतन इस तर जो है वह अभी डेवलप नहीं हुआ है वो सोच नहीं सकते हैं इसी लिए कहते भी है कि जो बेस होता है बच्चों का वो सबसे ज़्यादा मजबूत होना चाहिए जितना आप बच्चे को पढ़ा सकते हो और ऐसा बिलकुल में नहीं होता है कि छोटे बच्चों के मामलों में कि जो छोटे बच्चे होते हैं कि उनको कुछ जो माएं होती हैं वो कहती है कि इतना मत पढ़ मेरे बच्चे के माइंड पर जो असर होगा ऐसा नहीं होता है वो उम्र ऐसी होती है जिसमें आप जितना ग्यान दे सकते हो तो जितना सिखा सकते हो शिखाओ बहुत जल्दी जो हो उसके अंदर जो कैचिंग पावर होती है वो बहुत ज्यादा होती है बजाए बड़े बच्चों की तो सूचनाओं का भंडारेड करना जो है इसका उदेश्य होता है इस इस्तर में ताकि जरूरत पढ़ने पर बालक उन सूचनाओं को पुनहे उत्पादित कर सके और जो भी उनसे पूछा जाता है फटा-फट से जो है वो उनको बता दे है इस इस्तर के सिक्षन को पूर्ट विचार हीन माना जाता है रटने पर बल दिया जाता है यह सबसे इंपोर्टेंट बात है यहाँ पर इसमरती इस्तर में रटने पर ही बल दिया जाता है बिलकुल विचार हीन होता है बच्चा जो है विचार तरक वितर करने लाइक ही न इस्तर पर चिंतन का प्रियोग जो है वो शुरू हो जाता है ठीक है तो second जो अववोध इस्तर है यहाँ पर यह ध्यान रखिए examiner है जो है गुमाने के लिए आपको यह ये लाइन जो है वो दे सकता है कि कौन सा इस्तर है जहाँ पर चिंतन का प्रियोग जो है वो प्रारंब हो जाता है तब आप थर्ड जो है नहीं लगाएंगे तब आप सेकंड लगाएंगे अववोध इस्तर यहाँ पर चिंतन का प्रियोग सुरू हो जाता है लेकिन वास्ता में चिंतन करता जो है वह है जो थार्ड स्टेज है चिंतन इसतर वहां करता है इसे सिक्षन में सिक्षन का उद्देश से छात्रों द्वारा बिविन अवधार्नाओं को समझ कर स्वयम उनका वर्णन कर पाना होता है तो कोई भी कंसेप्ट उनके सामने रखते हैं तो उनको समझ पाते हैं सामानने ते उच्चे प्रात्मिक एवम सेकेंडरी तक इसे सिक्षन का प्रियोग किया जाता है अब देखे थर्ड जो है चिंतन इस तर्ड तो यहां पर वो कल्पना करेगा तर्क वितर्क करेगा सोचेगा अमूर्त तकी और जाएगा यह सिक्षन सबसे जटिल माना जाता है सामानने ते इसे सिक्षन में छात्र को अत्य दिक सक्रिये रखा जाता है इसे सिक्षन का उदे छात्रों द्वारा अधिगम किये गई बिंदूओं पर स्वयम जिंतन कर पाना एवं किसी विसेश परिस्तिती में तर्क का उपियो करना होता है तो यहाँ पर जो बच्चा है उसको जो भी विसेश परिस्तु पकड़ाई गई है तो उसके बारे में खुझ सोचेगा मान लीजे टॉपिक उसको दे दिया जाए समाज का ही दे दिया जाए और बच्चा जो है प्रात्मिक विद्याले का हो क्या वो समाज के उपर बोल पाएगा लिख पाएगा सोच पाएगा कुछ नहीं कर पाएगा ठीक है तो यहाँ पर इस इस तर पर जो है वो बच्चा सोचना प्रारम करता है चिंतन करता है और कोई भी उसके सामने जो भी विसेवस्तु प्रेजेंट की जाती है तो उसके ब प्रशनोतरी प्रायोग कारे स्वेम करने की छूट जाती है यानि करने की छूट जो है वो यहाँ पर होती है तो यहाँ पर देखिए जो भी कमटीशन हम देखते हैं वाद विवाद प्रत्योगिताई हो गई समू पर चर्चा हो गई प्रशनोतरी जो भी कमटीशन एक्जा पर भी यह चीज़ें हमें देखने को मिलती है तो वहां पर बच्चा जो है वो चिंतन जो है वो करना प्रारम कर देता है तो सिक्षन के जो तीनों सूत्र हैं वो आप बिल्कुल अच्छे से याद रखें सिक्षन हे तु योगिता है तो क्या-क्या योगिता है जो है एक पर वहाँ पर वह है कौन कौन सी सिक्षन विदियों का प्रियोक करेगा तो इस चीज पर उसे ध्यान देना चाहिए और उसकी संपून नौलेज उसे होनी चाहिए तो जहां हम प्रात्मिक कक्षा की बात करें तो वहां पर हम देखते हैं कि हर बच्चे को अगर हमें कोई चीज सिखानी है तो कहानी कथन विधी का प्रियोग वहां किया जाता है यानि कहानी जो है कह कर उन्हें वो चीज समझाई जाती है तो ऐसी ऐसी रुचिकर विधियों का प्रियोग जो है वो टीचर करे अपनी क्लास के according ठीक है फिर देखें सिक्षन विवहार सम्मंदी योगिता यानि कि एक अध्यापक का टीचिंग करते वक्त क्या विहिवियर है क्या उसका विवहार अच्छा है क्या उसका विवहार बु समझेंगे यदि एक सिक्षा का विवहार ही अच्छा ना हो तो बच्चा जो है उस सब्जेक्ट के प्रति बिल्कुल भी रुचि नहीं दिखाएगा तो सिक्षन विवहार सम्मंदी योगिता यह भी होनी चाहिए विवहार जो है उसका सहन सकती वाला धैरे वाला होना चाह चाहिए कि क्लास में कोई भी समस्या है तो उसका समाधान कैसे हो यह योगिता जो है एक अध्यापक के अंदर होनी चाहिए चाहे वो कैसी भी समस्या हो सकती है विध्यारती से सम्मंदित हो सकती है कि विध्यारती जो है एक जो की बहुत ही उत्पाद मचाता है जो की पूर जो भी चेर है, हो सकता है कि वो टूटी हुई है, बच्चा जो है वो है वो बहुत परिशानी में है, तो ऐसी कंडिशन में वो पढ़ाई पर जो है वो ध्यान नहीं दे पाएगा, या फिर और भी कोई समस्याएं हो सकती है, तो इन सभी समस्याओं का समाधान संबंदी योग जो है एक अध्यापा के अंदर होनी चाहिए, सिक्षन करते समय, विद्याले प्रभाव सीलता, तो देखे प्रभाव सीलता से आशे क्या है, कि किसी स्कूल में चल रही संपून सैक्षिनिक प्रक्रिया की गुणवत्ता से होता है, यानि ऐसा स्कूल जहां संपून सैक्षि प्रक्रिया सुचारू रूप से चल रही हो तथा वास्तम में बच्चों का सर्वांगेंड विकास सुनिस्चित किया जा रहा हो तो प्रभावसीलता विध्याले होता है यहां पर ये बात जो है समझने की है कि विध्याले प्रभावसीलता यानि वो विध्याले जो है किस तर जादा होगा क्योंकि उसे विध्याले की प्रभावसील्टा के करण ये पता चल रहा है कि बच्चों का जो वहाँ पर सरवांगीन विकास होता है किसी भी तरीके से उनके विकास जो है वो अवरुद नहीं होता है घीक है तो बहुत ही आसान सा टopik है यह आपके विध्याले प्रभावसीलता के बिभिन कारक, सबसे फर्स्ट देखिए विध्यारतियों से संबंदित कारक, छातरों का आपसी विभार, छातरों में अनुसासन, छातरों का सैक्षनिक इस्तर आयू और कक्षा के अनुसार, अब देखिए हम लोग जो है न्यूस्पिपर वगरा में देख लास्ट यर जो है हमारे स्कूल से इतने बच्चे जो है उनका सिलेक्षन जो है देखिए सैनिक स्कूल में हुआ है नवोदय स्कूल में हुआ है इस तरीके से जो है आप देखते हैं अखवारों में जो है ये एड दी जाती है तो उस विध्याले प्रभावसीलता के कारण जो है वो बच्चों की संख्या जो है उनमें बड़ोतरी होती है तो विध्यारतियों से संबंदित कारण क्या होते है चात्रों का आपसी विवार चात्रों का आपसी विवार बहुत अच्छा है तो यह विध्याले प्रभावसीलता का एक महत्पून कारण है चात्रों में जो है उस स्कूल में बहुत ज़्यादा अनुशाशन जो है वहाँ की जो छात्र है वो बच्चा जो है उस स्कूल का है यदि वह स्कूल से बाहर भी आता है तो उसको देखकर ही पता लगा सकते हैं कि ये बच्चा जो है उस स्कूल का है क्योंकि उस स्कूल में अनुशाशन है छात्रों का सेक्षिनिक इस तर बच्चा इतना इंटेलिजेंट है क्योंकि वह उस स्कूल में बढ़ता है और उस स्कूल में एडमिशन जो है बिल्कुल एज को दिहान में रखकर ही दिया जाता है कि इस एज का बच्चा जो है इस क्लास में बढ़ेगा ऐसा नहीं किया जाता है कि कोई भी उमर हो और एडमिशन जो है किसी भी तरीके से दे दिया जाए यानि कि फिफ्ट क्लास का जो बच्चा है लग बग जो है वो दस साल का हो ठीक है ऐसा ना हो कि फिफ्ट क्लास का बच्चा है और वह साथ या आठ साल का है जादा इंटेलिजेंट है इसलिए जो है हमने उसको आगे कर दिया या फिर बहुत बड़ा बालक है तो उसको वहाँ पर एंट्री कर दी तो ये जो है विध्याले की प्रभावजीलता के कारक है परधानाचारे से संबंदित कारक क्या है जैसे कि जो प्रिंसिपल है उसकी जो नेत्रतव शमता है वह बहुत अच्छी है उसका विहेव जो है बहुत कड़क भी है और बहुत नरम भी है तो जिसकी वजे से ही पूरा जो staff है वही बिलकुल अन्शाशन में है और उसी के कारण जो है पूरा school जो है वही अन्शाशन में है तो एक प्रधान चारे का जो role होता है वही बहुत important रखता है विध्याले में किसी भी प्रकार का विवेदन ना करता हो अध्यापकों के योगदान को महत्पुन मानता हो तो कोई भी उसके अंदर ये चीज ना हो कि वो अंतर करे कि एक टीचर जो है दूतरे टीचर से बहुत अच्छा है वो टीचर जो है उसको इतना ग्यान नहीं है क्योंकि एक principle की under में ही सब ही जो है अध्यापक होते हैं और उन अध्यापकों की जिम्मेदारी जो है उसके उपर होती है सब को समान समझे ऐसा ना हो कि वो तो उसके relation में है तो उसको तो है वह है बहुत ज़ादा इज़्जद दे और बाकी किसी और को ना दे तो अपने स्टाफ की कमियों और गुणों को जानता हो यानि की स्टाफ में कौन से अध्यापक में क्या कमी है उसमें क्या गुण है जो भी कमिया है तो उसको अकेले में जाकर जो है उनको बुलाएं और उनकी कम्यों को बताना चाहिए ठीक है जो भी गुण है अध्यापक में तो उसके लिए जो है उन्हें पुरुस्कृत करना चाहिए तो ये भी जो कारक है प्रधानाचारे सम्मंदी ये भी विध्याले प्रभावसीलता का एक महतपून कारक है फिर देखें अध्यापक से सम्मंदित क्या महतपून कारक है छातरों के लिए अच्छा या मॉडल विवहार प्रस्तुत करता हो यानि एक जो बच्चा है वो ये कहे कि मुझे जो है जो भी मैट्स के टीचर है उनके जैसा बढ़ना है या साइंस के जो टीचर है उनके जैसा भी बनना पसंद करूंगा तो ये बहुत अच्छी जो है बात हो जाती है छातरों से प्रेम पूर्वक विवहार करता हो सहानु भूती पूर्वक विवहार करता हो तब भी देखिए विध्याले जो है प्रभावसील रहेगा जब ये पता लगेगा कि उस स्कूल का अध्या जो कि विध्याले को प्रभावसील बनाता है छातरों की आत्म अभ्यक्ति आत्म विस्वास को बढ़ाने में सहयोग करता है यदि किसी बच्चे को कोई भी चीज समझ में नहीं आती है तो उसको डाटता नहीं है डाटने के बज़ए उसको ये समझाता है कि हाँ तुम कर सक तो जहां चातर जो है जो कि बहुत अच्छे तरीके से विवार कर रहा हो अध्यापक जो बहुत अच्छे तरीके से विवार कर रहा हो तो चातर और अध्यापक इनसे मिलकर जो है एक विध्याले बनता है तो विध्याले की प्रभावसीलता का ये महतबुन कारक रहता है व सेल का मैदान है, खुले बड़े कमरे हैं, पुस्त काले हैं, बैठने के लिए फरनीचर की सोविदाएं हैं, तो बच्चा खुस रहता है, ठीक है, और खुस, खुसी-खुसी में वो पढ़ाई जो और भी अच्छे तरीके से करता है, तो ये बहुत ही जो है सामानने बाते हैं तो एक विध्याले प्रभाबसील तो रहेगा, शिक्षन अधिगम प्रक्रिया से संबनित, शिक्षन अधिगम में विध्यार्तियों का सक्रिय सहयोग, यानि जो भी सिक्षन अधिगम में, जो भी प्रोसेस है, शिक्षन अधिगम में, यानि टीचिंग, लर्निंग में, ज तो वहाँ पर बच्चा बहुत अच्छे तरीके से सीखेगा समय अनुसार मुल्यांकन एवं छात्रों के रिकॉर्ड की उपलबदता और ये नहीं है कि पूरे वर्स में जो है जब लास्ट एक्जाम हो जाएं उसके बाद जो है उनका मुल्यांकन किया जाए यानि पूरे वर्स बर जो है धीरे धीरे जो है उनका मुल्यांकन करते रहना चाहिए छोटे छोटे स्टैप जो भी हो जाते हैं उसके बाद उनका मुल्यांकन होना चाहिए छात्रों का रिकॉर्ड जो है वहाँ पर हमेशा होना ही चाहिए कभी भी अचानक से कोई भी जो parents हैं जैसे ही school में पहुंसते हैं और पूछें कि हमारा बच्चा अब उसका क्या status चल रहा है तो बिल्कुल उसके सामने अध्यापक प्रस्तुत कर दे शिक्षन अधिगम सामिगरी का प्रियोग तो ये वही बात है कि सिक्षन अधिगम प्रक्रिया के दौरान यदि सिक्षन अधिगम सामिगरी का प्रियोग किया जाता है तो बच्चे जो हैं बहुत अच्छे तरीके से अधिगम करते हैं सीखते हैं उसके बाद देखें प्रभावसाली सिक्षन की विसेस्ता है क्या-क्या विसेश्टाइं होती हैं जिनको हम समझ चुके हैं अब उनको एक-एक लाइन में हम पढ़ लेते हैं आपको समझ में आ जाएगा बहुत ही आसान है प्रभावसाली सिक्षन सून योजित होता है यानि फुल प्लैनिंग के साथ किया जाता है एक सिक्षन तो वो प् होता है शिक्षक अपने कारे के प्रती सकारात्मक द्रस्टी कौन रखता है जो भी कारे करता है तो वहाँ पर वो अपनी सकारात्मक द्रस्टी कौन के साथ जो है वो सिक्षन प्रक्रिया करता है शिक्षन चात्रों को केंद्र मानकर जो है कारे जो है करता है यानि चात्र ज सहानु भूती पूर्ण वही बात है जो मैंने आपको भी समझाई बच्चों के प्रती जो है सहयोग पूर्ण हो सहानु भूती पूर्ण हो तो सिक्षन जो है वो बिलकुल अच्छा होगा section जो है लचीला होता है यानि कि section जो ऐसा नहीं होगा कि हमने जो है जो भी planning की थी वहाँ पर हमने ये चीज जो है वो हम लेकर नहीं आए बच्चे जो है वो अचानक से कोई भी question पूछ लेते हैं तो उसका answer जो है वो दिया जाना चाहिए अपने जो विसे है जो भी हम पढ़ाने आए हैं तो हाला कि हमने उसको तयार किया है बहुत अच्छे तरीके से prepare करके और आम बच्चों के सामने प्रस्तोत हुए हैं हो सकता है बच्चों को उस चीज के बारे में बिल्कुल भी knowledge ना हो तो हम अपने जो भी हमने teaching करानी है तो उसमें बदलाव ला सकते हैं बहुत ही सरल तरीके से बच्चों को जो है उस समय समझाया जा सकता है तो सिक्षन जो है वो कैसा होना चाहिए लचीला होना चाहिए बदलने वाला होना चाहिए परिवर्तन सिल होना चाहिए बच्चों के according होना चाहिए यह सिक्षन के उद्देश्यों की पूर्ती करता हो छात्रों की व्यक्तिकत बिविन्यताओं को ध्यान में रखका सिक्षन करवाया जाता है तो जिसकी मैंने आपको बाद बताई कि हर बालक जो है जो की भिन्य है दूसरे बालक से तो उसको ध्यान में रखका सिक्षन एदी कराया जाता है सिक्षन प्रभावसील रहेगा इसे सिक्षन में चात्रों का सक्रिय सायोग लिया जाता है तो सिक्षन जो है तभी प्रभावसाली रहता है जब हम कुछ भी विशेवस्तु बच्चों के सामने समझा रहे हैं तो हम बीच बीच में जो है कुशन उनसे पूछें जिससे की बच्चा एक्टिव रहे और उसका ध्यान जो है टीचर की तरफ रहे तो देखिए छात्रों की व्यक्तिकत बिविन्ताओं को ध्यान में रखकर ही शिक्षन करवाया जाता है अब आप लोगों में से कुछ ऐसे भी होंगे जिनको ये चीज़े बहुत सरल लग रही होंगी ऐसा कोई भी नहीं है जिनको सभी को सारी चीज़ें असान लगती हों तो वही बात होती है कि क्लास में भी बच्चे जो है वो अलग-अलग होते हैं सभी का जो है दिमाग अलग-अलग चलता है सोचने की जो है शक्ति सबकी अलग-अलग होती है तो उनको ध्यान में रखकर ही सिक्षन कराया जाना चाहिए छात्रों में विशे के प्रती रुची उत्पन करना है तथा छात्रों की जिग्यासा का पोशन करता है तो एक सिक्षन जो है उसमें ये होता है एक सिक्षक का ये कर्तव्य होता है कि जो भी पढ़ाया जा रहा है उस विसे में बच्चों की रुचियुत्पन हो सके छात्रों की स्रजनात्मक्ता को बढ़ावा देना कोई भी कारे किया जाए कोई भी चीज पढ़ाई जाए तो उसमें creativity तो होनी चाहिए जिससे की बच्चे जो है उसके बारे में सोच सके अभ्यास ततहा दोहरान को भी समलित करना चाहिए क्योंकि कोई भी चीज पढ़ी हुई यदि हम बार-बार उसका दोहरान नहीं करेंगे तो उसको भूल जाएंगे तो इसलिए अभ्यास जो है वह होनी चाहिए बार-बार उसे जो है रिपीट कराया जाना चाहिए यदि आप लोग exam से पहले revision नहीं करोगे तो कितना भी आप लोगों ने पढ़ा है कितना भी समझा है उस चीज को आप भूल जाएंगे बिल्कुल गोल गोल घूम जाएगा exam में यदि आप कोई भी पढ़ी हुई चीज की दुबारा से दोहरान नहीं करेंगे प्रैक्टिस नहीं करेंगे बालकों को वास्तविक जीवन से संबंदित कर सिक्षन करवाया जाता है तो प्रभावसाली सिक्षन वही रहेगा जहां पर जो रियल चीजे हैं जो भी लाइफ में यदि उनको दिखा कर वही मूर्त से अमूर्त की और जो हमने सिक्षन सूत्र की बात की थी वही है यहां पर यदि हम उसे रियल लाइफ के बारे में बताएं रियल लाइफ में जो चीज चल रही है उनको दिखाएं तो टीचिंग जो है वो बहुत ज़्यादा प्रभावसाली रहती है तो यहाँ पर जो है यूनिट वन आपकी कंप्लीट होती है इसको आप बार-बार दोहराईएगा हर चीज को पहले समझने के बाद जो है इनको दिहान से पढ़िएगा जिसे की एक भी कुश्यन आप लोग गलत ना कर पाएं क्योंकि साइकलोजी में देखिए बहुत सारी चीजें जो है समझने की है खुद उनको धारन करने की है और फिर अप्लाई करने की है ठीक है तो चलिए मिलते हैं यूनिट टू के साथ